नमस्कार and I welcome to all of you in Global Lookout. दोस्तों, रिसेंटली ये न्यूज़ आ रही है कि USA ने साढ़े चार सौ मिलियन यूएस डॉलर का पैकेज अनाउंस किया है Pakistan का जो एफ सिक्सटीन है उसकी रिपेयर और मेंटेनेंस के लिए। दो हज़ार अठारह में जब ट्रम्प प्रेसिडेंट थे USA के, तब उनने USA की तरफ से Pakistan को मिलने वाले सारे पैकेजेस और असिस्टेंस को कैंसिल कर दिया था, ये कह के कि Pakistan हमारा पार्टनर नहीं है, हमारी हेल्प नहीं कर रहा है टेररिज्म के अगेंस्ट फाइट करने में। The United States has foolishly giving Pakistan more than thirty-three billion U S dollar in aid over last fifteen year and they give us nothing but lies and deceit. They give safe havens to terrorists we hunt in Afghanistan, but no more. ये यूएस के प्रेसिडेंट ट्रम्प का स्टेटमेंट था उस समय का, जिसका मतलब है कि पिछले पंद्रह सालों में यूएस तैंतीस बिलियन यूएस डॉलर दे चुका है Pakistan को, लेकिन Pakistan इसके बदले में झूठ और फरेब लौटाता है। जिस टेररिस्ट को हम लोग अफगानिस्तान में मारते हैं उनको प्रोटेक्शन देता है Pakistan, अपने यहाँ छुपा के रखता है। और इस चीज़ में तो हम में से किसी को डाउट नहीं है कि Pakistan ऐसा करता है, यहाँ तक कि USA को भी डाउट नहीं था, लेकिन उस समय Pakistan को असिस्टेंट दे के उसको कुछ मिलना नहीं था, इसलिए उसको अचानक से ये याद आ गया कि Pakistan टेररिस्ट को छुपाता है और उन्हें सपोर्ट करता है। हालांकि ये पहला इंसिडेंस नहीं था जब USA ने जो असिस्टेंट देता था Pakistan को उसको बंद कर दिया। दो हज़ार ग्यारह में भी ओबामा ने आठ सौ बिलियन का जो एड था उसको फ्रोज कर दिया था Pakistan के लिए। उसके बाद दो हज़ार सोलह में भी तीन सौ मिलियन का जो यूएस एड था उसको भी रोक दिया था ओबामा ने इसी रीजन की वजह से। लेकिन बार बार सस्पेंशन के बाद कुछ ना कुछ करके इस्लामाबाद फिर मना लेता है और USA को, और फिर उसको पैसा मिलना चालू हो जाता है। और चाइना और USA के बीच में जो टेंशन है उसका बहुत बखूबी फायदा उठाता है Pakistan. इस बार भी हम लोग देख रहे हैं कि जो ट्रम्प का सस्पेंशन था उसके चार साल बाद फिर से USA अब हमदर्दी दिखाने लगा है Pakistan की ओर, जिसका बहुत बड़ा एग्जाम्पल है ये चार सौ पचास मिलियन का असिस्टेंस Pakistan को। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे डिटेल में पूरे इस डेवलपमेंट के बारे में, इसके रीजंस के बारे में, क्यों USA फिर से हमदर्दी दिखाने लगा Pakistan को, india का इसके बाद क्या रिएक्शन था और इस असिस्टेंस का क्या सिग्निफिकेंस है, ये सब आपको जानने को मिलेगा इस वीडियो में। और भी बहुत कुछ आप लोगों को जानने को मिलेगा, बस एंड तक बने रहिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Pakistan के पास लगभग अस्सी एफ सिक्सटीन एयरक्राफ्ट है जिसको इनने खरीदा था यूएस से। ये एयरक्राफ्ट थोड़े ओल्ड हो चुके हैं, इसीलिए इनको ठीक ठाक करेगा USA, इनकी मैन्युफैक्चरिंग इनकी रिपेयरिंग करेगा USA. जो स्पेयर पार्ट्स या बाकी पार्ट्स इसमें लगेंगे वो चेंज करेगा USA. इसी के लिए ये साढ़े चार सौ मिलियन यूएस डॉलर का पैकेज अनाउंस किया गया है बिडेन की तरफ से। हालांकि USA के एक सीनियर डिप्लोमेट का कहना है कि इसमें हम कोई अपग्रेडेशन नहीं कर रहे उन एफ सिक्सटीन का, कोई नई टेक्नोलॉजी नहीं लगा रहे, कोई एक्स्ट्रा वेपन नहीं लगा ऐड किया जा रहा है, बस जो एयरक्राफ्ट पुराने हो चुके हैं उनको दोबारा सर्विसेबल बनाया जा रहा है। लेकिन कई इंडियन एनालिस्ट का कहना है कि ये Pakistan की एफ सिक्सटीन की सर्विसेबिलिटी बढ़ा देगा, जो कि india के फेवर में नहीं है, और USA एक बार फिर Pakistan की हेल्प कर रहा है। ये शो करता है कि USA कभी भी एक रिलायबल पार्टनर नहीं हो सकता है किसी के लिए। एक तरफ वो india को अपना स्पेशल स्ट्रेटेजिक पार्टनर कहता है, दूसरी तरफ Pakistan का जो एयरक्राफ्ट है उसको मॉडर्नाइज कर रहा है, उसको रिपेयर कर रहा है और उसकी कैपेबिलिटी बढ़ा रहा है। और USA का जो ऑफिशियल स्टेटमेंट है उसमें ये कह रहे हैं कि ये जो रिपेयरिंग और मेंटेनेंस हम लोग कर रहे हैं ये कैपेबिलिटी बढ़ाएगा Pakistan की एंटी टेररिस्ट ऑपरेशन में, प्लस ये जो रीजनल बैलेंस ऑफ पावर है उस पर कोई भी असर नहीं डालेगा। तो सवाल यहाँ ये उठता है कि अचानक ये सब क्यों करने लगा USA, क्यों तीन साल पहले जो ट्रंप ने डिसीजन लिया था उससे यू टर्न ले लिया बिडेन ने, और वो USA जिसको हम लोग पिछले कुछ सालों में देख रहे थे india की तरफ ईगरनेस दिखा रहा था रिलेशन इंप्रूव करने के लिए, वो अचानक india के राइवल कंट्री को क्यों सपोर्ट करने लगा। देखो, इसके कई रीजंस हो सकते हैं। जाहिर सी बात है वो लोग खुद आके तो रीजंस बताएंगे नहीं, तो कुछ इंपॉर्टेंट रीजंस जिनका अंदाजा लगाया जा सकता है वो ये है कि सबसे पहला तो Pakistan में जो रिजीम चेंज हुआ है वो एक बहुत बड़ा रीजन हो सकता है इसका। Pakistan में आपको याद होगा कि इमरान खान जब प्राइम मिनिस्टर थे तो उनके कुछ आखिरी दिनों में वो अक्सर इस बात को दोहरा रहे थे कि मेरे खिलाफ साजिश हो रही है और मेरे को हटाने की कोशिश हो रही है दूसरे देशों की मदद से। कई बार उनने डायरेक्टली और इनडायरेक्टली USA की तरफ इशारा किया कि USA उनकी सरकार जो है गिराना चाहती है। इमरान खान का कहना था कि जो नई गवर्नमेंट बनेगी वो इम्पोर्टेड गवर्नमेंट होगी, यानी वो विदेशी ताकतों से बनेगी और उन्हीं के हित में काम करेगी। अगर हम लोग इस डेवलपमेंट को उस स्टोरी के साथ देखें तो, तो बहुत हद तक हम लोग को इमरान खान का ये क्लेम सही लग रहा है, क्योंकि इमरान खान के कई ऐसे स्टेप्स थे जिनकी वजह से USA उनसे खुश था नहीं। नाइनटीन फोर्टी सेवन के बाद की हिस्ट्री की बात करें तो किसी और Pakistan के प्राइम मिनिस्टर या लीडर के टाइम में USA से इतने रिश्ते खराब नहीं हुए Pakistan के जितना इमरान खान के टाइम पे हुए हैं। इसके कई रीजन है। एक तो जो इमरान खान का सपोर्ट था तालिबान को, वो हम सबको पता है जैसे ही अफगानिस्तान को USA छोड़ के गया वैसे ही तालिबान ने वहां पर पावर कैप्चर कर ली और उसके बाद अपनी गवर्नमेंट वहां पर सेटअप कर ली। इसमें बहुत बड़ा सपोर्ट था उस समय की जो Pakistan की गवर्नमेंट थी उसका। उस समय इमरान खान ही प्राइम मिनिस्टर थे Pakistan के, और तालिबान के काबुल कैप्चर करने के कुछ ही दिन बाद Pakistan के इंटेलिजेंस एजेंसी I S I के चीफ फैज हमीद गए थे अफगानिस्तान में मिलने तालिबानी लीडर्स से, और ये जनरल फैज हमीद काफी क्लोज थे इमरान खान के। इनके बारे में एक स्टोरी बहुत फेमस है। हाल ही में ये इंसिडेंट हुआ था कि इनकी वाइफ ने इनकी गर्लफ्रेंड के साथ इनको पकड़ लिया था, जिसके बाद इनकी वाइफ ने इन पे गोली भी चला दी थी। इसके अलावा दूसरा इंपॉर्टेंट रीजन इमरान खान से USA की नाराजगी का ये था कि ये रशिया के और पुतिन के उतना खिलाफ नहीं थे। जिस दिन रशिया ने यूक्रेन पे कब्जा किया उसी दिन इमरान खान गए थे पुतिन से मिलने भी, और जैसे india ऑयल खरीद रहा है रशिया से USA के लाख मना करने के बाद भी, वैसे ही ये भी करना चाहते थे, जिसके बाद से USA ने पूरा मन बना लिया इनकी सरकार गिराने का। और ऐसा सिर्फ मैं नहीं कह रहा, ऐसा ये खुद अपनी रैली में कह चुके हैं।
यही रीजन था कि जब बाइडेन प्राइम मिनिस्टर बने तो उसके बाद से एक बार भी उनने इमरान खान से ना बात की फोन कॉल पे, ना ही कोई बायलैटरल मीटिंग की और ना ही ये दोनों किसी समिट में मिले। यहाँ तक कि दो हज़ार इक्कीस में होने वाले समिट फॉर डेमोक्रेसी में भी इमरान खान को कोई बुलावा नहीं गया था। उसके बाद ग्यारह अप्रैल दो हज़ार बाईस को शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर बनते हैं, जो कि काफी ईगर थे शुरुआत से वेस्ट के साथ अपने रिलेशन को दोबारा सुधारने में, और अब ऐसे लग रहा है कि USA का भी काफी आशीर्वाद इनको मिला हुआ है। इनको पाकिस्तान आर्मी का भी पूरा सपोर्ट मिल रहा है और पाकिस्तान आर्मी के भी काफी अच्छे रिश्ते हैं USA से। सारे हथियार, ट्रेनिंग सब पाकिस्तानी आर्मी को USA से ही मिलते हैं। तो एक तो सबसे बड़ा रीजन ये हो गया कि पाकिस्तान में जो पहले इमरान खान थे उनकी USA से बनी नहीं, और जो नए प्राइम मिनिस्टर बने ये बहुत पसंद आ रहे हैं USA को, फिर यूं कह ले कि ये बने ही USA की मदद से हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट रीजन इसका ये कहा जा सकता है कि जो तालिबान से रिलेशन है पाकिस्तान के, वो हाल में ही बिगड़ने लगे हैं। तालिबान को पावर में लाने में बहुत बड़ा हाथ था पाकिस्तान का। पाकिस्तान ने ये सोच के सपोर्ट किया तालिबान को कि वो हमारा गेम प्ले करेगा और हमारा प्यादा बन के रहेगा, लेकिन तालिबान ने ये रोल प्ले करने से साफ इनकार कर दिया। उसका कहना है अब हम लोग सरकार में हैं, अब वही करेंगे जो अफगानिस्तान के हित में होगा। आप लोग ने तालिबान का पाकिस्तान के साथ जो इशू है दुरंत लाइन को लेके वो सुना होगा। तालिबान साफ मना करता है कि हम दुरंत लाइन को नहीं मानते और पाकिस्तान को कहता है कि अपना बॉर्डर और पीछे लेके जाओ। फिर तहरीके तालिबान जो कि पाकिस्तान का तालिबान है और पाकिस्तान में टेररिज्म फैलाता है, ये अफगानिस्तान के तालिबान से अलग है। इनके लोगों को सपोर्ट देता है अफगानिस्तान का तालिबान। और जब पाकिस्तान की गवर्नमेंट ये कहती है कि तहरीके तालिबान के जो टेररिस्ट हैं उनको हमको हैंड ओवर कर दो, तो अफगानिस्तान का जो तालिबान है वो साफ मना कर देता है। तो ये भी एक बहुत बड़ा रीजन है इन दोनों में जो टेंशन बढ़ी है उसका। इसके बाद अफगानिस्तान का तालिबान पाकिस्तान को धमकी देता है कि अगर USA को अपना एयर बेस यूज करने दिया या फिर अपनी जो लैंड है उसका इस्तेमाल करने दिया हमारे अगेंस्ट, तो ये अच्छा नहीं होगा। इसी साल अगस्त के महीने में एक ड्रोन स्ट्राइक भी किया था USA ने काबुल में, जिसमें अल जावरी जो कि अलकायदा का चीफ था उसको मार गिराया गया था, जिसपे मैंने एक वीडियो भी बनाई थी उस टाइम पे, जिसका लिंक मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में। वो वीडियो भी काफी इंटरेस्टिंग है, जाके देखिएगा उसको। तालिबान का मानना है कि अल जावरी की जो लोकेशन थी और यूएस के ड्रोन को जो स्टेशन था ये प्रोवाइड किया था पाकिस्तान ने। बिना पाकिस्तान के हेल्प के ये स्ट्राइक पॉसिबल नहीं था। इसके अलावा कई और भी एनालिस्ट हैं जो कम्प्लीटली इससे एग्री करते हैं और उनका कहना है कि ये परफेक्ट एग्जांपल है टांस स्टफल का, जिसका फुल फॉर्म है there aren't no such thing as free lunch. ये एक फ्रेज है जिसका मतलब है कि हर चीज की कुछ ना कुछ कीमत होती है और फ्री में कुछ भी नहीं मिलता है। एनालिस्ट का कहना है कि पाकिस्तान ने अपने अवार्ड के लिए अलकायदा की चीफ की लोकेशन दी और इसके अलावा इनको यूएस की हेल्प करने के बदले में I am F से जो लोन मिलना था वो भी आसानी से मिल जाएगा। इस दो इंपॉर्टेंट रीजन के अलावा एक बड़ा रीजन ये भी हो सकता है कि पाकिस्तान है एक न्यूक्लियर वेपन कंट्री। अगर ये न्यूक्लियर वेपन किन्हीं गलत हाथों में चला जाता है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है, ये सब हम लोग प्रेडिक्ट कर सकते हैं। हम लोग जानते हैं कि पाकिस्तान इस समय इकोनॉमिक क्राइसिस से जूझ रहा है और हाल में जो फ्लड आया है वहां पर, उसकी वजह से भी बहुत बड़ा ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस खड़ा हो गया है पाकिस्तान में। ऐसे में अगर पाकिस्तान की सरकार कमजोर पड़ती है या फिर उनकी आर्मी पैसों की वजह से या किसी और वजह से कमजोर पड़ती है तो बहुत हद तक चांसेस है कि जो अफगानिस्तान में हुआ वो यहाँ पर भी हो सकता है। पाकिस्तान में भी कई ऑर्गेनाइज्ड टेररिस्ट ग्रुप हैं जो सरकार के या पाकिस्तानी मिलिट्री के कमजोर होने के बाद आसानी से पावर कैप्चर कर सकते हैं और यहाँ पर जो सिचुएशन क्रिएट होगी ये और भी ज्यादा खतरनाक होगी क्योंकि पाकिस्तान एक न्यूक्लियर वेपन कंट्री है। ये जो टेररिस्ट हैं इन पे कुछ भी भरोसा नहीं किया जा सकता है, कल को हो सकता है ये किसी भी कंट्रीज पे न्यूक्लियर बम फोड़ दें। इन सब रीजंस के अलावा एक रीजन जो कि कहीं लिखा नहीं है, ये मेरा खुद का सोचना है कि USA चाहता है india पे प्रेशर डेवलप करना। हम सबको पता है कि USA के काफी मनाने के बाद भी india जो है अपना रशिया से ऑयल खरीदना बंद कर नहीं रहा है। ऐसे में USA Pakistan की हेल्प करके ये दिखाना चाहता है कि अगर तुम हमारे राइवल की हेल्प करोगे तो हम तुम्हारा जो राइवल है उसकी हेल्प करेंगे। इसीलिए USA इस चीज को काफी डाउन प्ले करने की कोशिश कर रहा है, काफी लेस प्रोफाइल इसको बनाने की कोशिश कर रहा है और इसी वजह से इसने इन सब स्टेटमेंट का यूज किया है कि इससे जो पावर का बैलेंस है उस पर कोई चेंज नहीं क्रिएट होगा और हम केवल अपनी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको पूरा कर रहे हैं, हम कोई नई वेपन या नई चीज नहीं बेच रहे हैं पाकिस्तान को। तो काफी इसको अंडर एस्टिमेट दिखाने की कोशिश की गई है, काफी लेस प्रोफाइल बनाने की कोशिश की गई है USA द्वारा। इसीलिए ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि USA india की तरफ इशारा करना चाह रहा है कि अभी हम लोग खुल के पाकिस्तान के सपोर्ट में नहीं हुए हैं, अभी खाली शुरुआत है। इन केस अगर फ्यूचर में india नहीं सुनता है USA की तो USA भी पाकिस्तान की पूरी तरह से हेल्प करने लगेगा। Now India का अभी तक इसके ऊपर अभी कोई ऑफिशियल रिएक्शन आया नहीं है। जाहिर है कि india जो है इससे खुश नहीं होगा, कोई भी मिलिट्री सपोर्ट india के फेवर में नहीं है।
Pakistan को।
और खासकर से अगर एफ सिक्सटीन की हम लोग बात करें तो दो हज़ार उन्नीस में जो अभिनंदन का केस हुआ था वो आपको याद ही होगा। USA ने जिस एग्रीमेंट के थ्रू पाकिस्तान को ये एफ सिक्सटीन बेचा है उसमें ये साफ लिखा है कि वो काउंटर अटैक करने के लिए india पे अपने एफ सिक्सटीन का यूज नहीं करेगा, लेकिन पाकिस्तान ने ऐसा माना नहीं और इस एग्रीमेंट के खिलाफ जाके अपना एफ सिक्सटीन यूज किया। और फिर पाकिस्तान ने इस बात से साफ नकारना शुरू कर दिया था कि हमने एफ सिक्सटीन का यूज नहीं किया था, जबकि जे एफ सेवनटीन का यूज किया था। लेकिन india ने कई प्रूफ दिया इस चीज के कि पाकिस्तान ने जो एयरक्राफ्ट यूज किया था वो एफ सिक्सटीन ही था। और इस इवेंट के काफी महीने बाद USA ने अपनी शिकायत भी दर्ज करी थी pakistan air force से। तो देखना होगा आगे india क्या कहता है इस बारे में। इसके अलावा पाकिस्तान को तीस मिलियन और दिया है USA ने, जो फ्लड का सिचुएशन है वहां पर उससे डील करने के लिए। इन सब के अलावा पाकिस्तान को छह बिलियन यूएस डॉलर आने वाला है अलग अलग सोर्स से फ्लड से डील करने के लिए, जो कि जरूरी भी है। उसके अपोज में india नहीं बोलता और india खुद उम्मीद है कि फ्यूचर में कुछ हेल्प करेगा पाकिस्तान की, क्योंकि जब जब ऐसे इंसिडेंट हुए हैं पाकिस्तान में तब india ने सारी दुश्मनी भुला के आगे बढ़ के हेल्प की है पाकिस्तान की। बाकी ये सब तो फ्यूचर में देखना होगा। अभी इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इस वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। That's all, have a nice day, take care.